हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Ankit Sahu और आप लोगों का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Amazon U K versus Amazon U S A. So अगर आप ग्लोबल सेलिंग में जा रहे हैं तो आपको पहले अमेज़न यूएस स्टार्ट करना चाहिए या amazon uk करना चाहिए, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या किसके बेनिफिट हैं और किस में आपको स्टार्ट करना चाहिए, किस में आपको ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्या डॉक्यूमेंटेशन है, क्या कंप्लायंस है, सारी चीज़ें हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डॉक्यूमेंटेशन से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अकाउंट ओपनिंग इंडिया से अगर आप यूएस में करते हैं या यूके में करते हैं, दोनों का सेम डॉक्यूमेंटेशन है। आपको एक जीएसटी चाहिए, आपको एक करंट अकाउंट चाहिए, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड चाहिए, इसके अलावा एक आईडी प्रूफ चाहिए जैसे पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आधार कार्ड हो गया। तो ये बेसिक डॉक्यूमेंटेशन चाहिए आपको दोनों में अकाउंट खोलने के लिए। आप अमेज़न यूएस में अकाउंट खोलते हैं इंडिया से तो आपको थ्री कंट्रीज़ का एक्सेस मिलता है, अमेज़न यूएस, कनाडा और मैक्सिको। सिमिलरली आप यूके में अकाउंट खोलते हैं तो आपको फाइव कंट्रीज़ का टोटल एक्सेस मिलता है, U K, France, Italy, Germany, Spain. तो ये सारों में आपको दोबारा से डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना पड़ता। अब यहाँ पे अगर आप सब्सक्रिप्शन फ़ी देखेंगे तो अमेज़न आपको एक ऑप्शन देता है, एक तो फ्री अकाउंट का ऑप्शन देता है जिसको इंडिविजुअल अकाउंट बोलते हैं, तो आपके कंपनी के नाम से भी अमेज़न इंडिविजुअल अकाउंट खुल जाता है, अमेज़न यूएस में भी खुल जाएगा, यूके में भी खुल जाएगा। बट आप प्रोफेशनल अकाउंट में जाते हैं तो अमेज़न यूएस जो है आपसे monthly thirty nine dollar charge करता है। अभी कुछ ऑफर चल रहे हैं तो तीन महीने तक ये वेव ऑफ है यूएस में, यूके में ऐसा कोई ऑफर नहीं है। तो अगर आप यूके में खोलेंगे तो वहाँ पे आपको पच्चीस पाउंड देने पड़ते हैं, तो मंथली आपको ये अमाउंट देना पड़ेगा। उसमें आपको फाइव कंट्रीज जो मैंने बताई उसमें एक्सेस मिल जाएगा। इसके साथ ही आप अमेज़न हैंडमेड दोनों में बना सकते हैं, तो आप यूएस में बना सकते हैं, यूके में भी बना सकते हैं। तो हैंडमेड का क्या बेनिफिट होता है, अगर आपके प्रोडक्ट्स हैंडमेड हैं तो उसको आपको प्रूफ करना होता है, उसकी कुछ फोटोज़ और डिस्क्रिप्शन देना होता है प्रोडक्ट कैसे बनाया आपने, और अमेज़न अगर वो अप्रूव कर देता है तो आपकी जो मंथली फी मैंने बताई वो दोनों में वेव ऑफ हो जाएगी। तो आपको पहले यूएस में अप्रूवल लेना पड़ेगा, तो आपके थर्टी नाइन डॉलर जो मंथली लगने वाले हैं वो वेव ऑफ हो जाएंगे। सिमिलरली आपके यूके में जो ट्वेंटी फाइव पाउंड्स लगने वाले हैं वो भी वेव ऑफ हो जाएंगे अगर हैंडमेड अप्रूव होता है। हैंडमेड के कुछ प्रोडक्ट्स हैं और मेजोरिटी प्रोडक्ट्स आपके हैंडमेड के हैं या कुछ हैंडमेड के प्रोडक्ट्स हैं, तो अदर प्रोडक्ट्स भी आप वहाँ लिस्ट कर सकते हैं। बट कभी कभार अमेज़न री वेरिफिकेशन मांगता है अगर आपने ज़्यादा नॉन हैंडमेड प्रोडक्ट्स वहाँ लिस्ट कर दी। इसके साथ ही प्रोडक्ट लिस्टिंग का प्रोसेस पूरा सेम है, पोर्टल दोनों बिल्कुल सेम दिखते हैं, प्रोडक्ट लिस्टिंग सेम रहेगी, advertisement, brand store, A plus listing, ये सारी चीज़ें सेम रहेगी। जो मेन डिफरेंस आता है वो अमेज़न एफ बी ए में आता है। तो अगर आप इंडिया से यूएस एफ बी ए भेजते हैं तो यहाँ पे कोई एडिशनल डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड नहीं है, आप अपने इंडियन डॉक्यूमेंट पे इजीली यहाँ पे भेज पाएंगे। बट अगर आप amazon uk भेजते हैं तो एफ बी ए करने के लिए आपको यूके का वैट रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। तो आपकी इंडियन कंपनी है बट आपको यूके का वैट लेना पड़ेगा, क्योंकि वो कंट्री का ऐसा लॉ कहता है कि अगर आपको गुड्स वहाँ पे स्टोर करने हैं तो आपको वैट रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। एंड वहाँ पे वैट रजिस्ट्रेशन में अगर आप उसकी क्वार्टरली फाइलिंग भी होती है, जितनी भी सेल्स आ रही है वो सारी चीज़ों का, लगभग आपके चार सौ यूरोज जो है यहाँ पे लगने वाले हैं, लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास आपके एनुअल कॉस्ट बता रहा हूँ मैं, जो quarter filing, annual filing, registration, ये सब कुछ उसमें इंक्लूडेड रहेगा। तो जब आप वैट का रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो दो से तीन महीने चार महीने तक भी वैट रजिस्ट्रेशन में लग जाते हैं, पर यू एस में ऐसा कुछ नहीं करना पड़ता। अब इसके बाद ऑर्डर्स पे जाते हैं तो किसमें ज़्यादा ऑर्डर्स आने वाले हैं। देखिए मैं यहाँ पे अमेज़न यूएस और यूके ही कंपेयर कर रहा हूँ, उसके साथ जो एडिशनल कंट्रीज हैं उन पे भी आप सेलिंग कर सकते हैं, बट आपको ध्यान रखना है एडिशनल कंट्रीज जैसे जर्मनी हो गई, स्पेन हो गई, इन सब पे आपको प्रॉपर लिस्टिंग्स कॉपी करनी है, एडवर्टाइजमेंट रन करना पड़ेगा, तो सारी चीज़ें दोबारा से करनी पड़ेंगी। तो मैं इस वीडियो में सिर्फ यूएस और यूके को ही कंपेयर कर रहा हूँ, ये दो चीज़ को मैं यहाँ पे कंपेयर कर रहा हूँ। तो एडवर्टाइजमेंट भी प्रोसेस सेम रहेगा और वहाँ पे आपको दोनों में चलानी पड़ेगी। तो ऑर्डर किस में ज़्यादा आएंगे, तो देखिए अमेज़न यूएस में ही ज़्यादा ऑर्डर्स आते हैं, क्योंकि एक तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है यूएस में, अगर आप देखेंगे तो थर्टी करोड़ के आसपास पॉपुलेशन है। यूके की देखेंगे तो सेवन करोड़ के आसपास है, तो लोग वैसे ही, अगर आप वैसे भी देखेंगे तो लोग वैसे कम है यूके में। एंड इसके साथ ही जो यूएस अमेज़न यूएस में बहुत पेनिट्रेटेड वहीं की कंपनी है और वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा अमेज़न यूज़ करते हैं, तो इसमें अमेज़न से ऑर्डर ज़्यादा आएंगे, बट कंपटीशन भी ज़्यादा है। तो जितने ज़्यादा मैक्सिमम सेलर्स अगर आप इंडिया से भी कंपेयर करेंगे या पूरे वर्ल्ड से कंपेयर करेंगे तो ज़्यादातर लोग यूएस में ही सेल कर रहे हैं एज कम्पेयर टू यूके। तो यूके में आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, एक तो सेलर्स बहुत कम है तो कॉम्पिटिशन भी कम रहेगा, आप इजीली वहाँ पे प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हैं एंड वहाँ पे अच्छा मार्जिन आप कर सकते हैं, बट ऑर्डर जो रहेंगे वो थोड़े कम आएंगे as compare to U S. So कौन से प्रोडक्ट आपको यूएस और यूके मार्केट में सेल करने हैं, तो देखिए इंडिया से जो प्रोडक्ट्स दोनों मार्केट में जाते हैं नॉर्मली सेम कैटेगरीज में ही जाते हैं, जैसे जैसे ज्वेलरी हो गई, होम एंड किचन हो गया, लेदर प्रोडक्ट्स हो गए, टी कॉफी प्रोडक्ट्स हो गए, इसके अलावा जो पर्सनल केयर के प्रोडक्ट्स होते हैं, हेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं, इस तरह के आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स हो गए, टॉय एंड इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स भी इंडिया से काफ़ी ज़्यादा जाते हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट्स में आप कर सकते हैं, तो ऑलमोस्ट सेम ही जाते हैं। हाँ, बट आपको ध्यान रखना है जैसे जर्मनी हो गई तो वहाँ पे लेदर प्रोडक्ट ज़्यादा जाते हैं इंडिया से, तो इस तरह से आपको थोड़ा अपना रिसर्च करना है, अगर किसी पर्टिकुलर कंट्री में आप जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या प्रोडक्ट्स जा रहे हैं। इसके अलावा जो आपके प्रोडक्ट की लिस्टिंग्स होंगी तो दोनों में ही इंग्लिश में होगी यूएस यूके में, बट अगर आप जर्मनी स्पेन की बात करेंगे बट आप जर्मनी स्पेन की बात करेंगे तो वहाँ पे आपको जो लिस्टिंग्स करानी पड़ेगी वो जर्मन लैंग्वेज और स्पेनिश लैंग्वेज में करनी पड़ेगी। तो गूगल से ऑटोमेटिक ट्रांसलेट हो जाता है, बट आपको ध्यान रखना है आप अगर स्पेसिफिक जर्मनी को टारगेट कर रहे हैं या स्पेन को कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको कंटेंट राइटिंग कराएंगे तो आपको ज़्यादा फर्क मिलेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मली जब आप ट्रांसलेट करते हैं किसी ऑटोमेटिक गूगल के थ्रू करेंगे तो वो स्पेसिफिक नहीं होता है। जैसे आप हिंदी मूवीज़, इंग्लिश मूवीज़, हम डब मूवीज़ देखते हैं तो वहाँ पे क्या होता है वो हिंदी में डब तो हो जाती है बट बहुत ज़्यादा शुद्ध हिंदी बोलते हैं जो हम नॉर्मल नहीं बोलते हैं। यही प्रॉब्लम अमेजोन में आएगी, तो आपका गूगल तो ट्रांसलेट कर देगा बट स्पेसिफिक जो वहाँ के लोग नॉर्मल जो वहाँ के वर्ड्स यूज़ करते हैं वो दूसरे वर्ड्स होंगे और ये जो गूगल ट्रांसलेट होगा वो डिफरेंट होगा। तो अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आपको वहाँ पे एक कंटेंट राइटिंग, कोई जर्मनी में कंटेंट राइटिंग कर रहा है या स्पेनिश में कर रहा है तो वो आपको सर्च करके उनके थ्रू आप कराएंगे, अमेजोन में ही मिल जाते हैं आपको, तो वहाँ पे कराएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। बाकी गूगल ट्रांसलेट तो आप यूज़ कर ही सकते हैं।
इसके अलावा अगर हम कंप्लाइंस की बात करते हैं तो let suppose आप फूड प्रोडक्ट्स में जाते हैं तो वहाँ पे कंप्लाइंस जो है वो डिफरेंट होंगे, तो यूके में डिफरेंट होंगे, यूएस में डिफरेंट होंगे और यूके के कंप्लाइंस थोड़े से ज़्यादा डिफिकल्ट और टफ होते हैं, तो वो भी आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। कॉस्मेटिक हो गया, इन सारी कैटेगरीज में आप जाते हैं तो आपको कंप्लाइंस वाइज जो है वो रजिस्ट्रेशन, जैसे यूएस में जाने तो एफ डी ए करवाना पड़ता है, तो इस तरह के हर तरह के रजिस्ट्रेशन आपको दोनों कंट्रीज़ में करवाना होते हैं और यूके के थोड़े से डिफिकल्ट और टफ होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अगर हम सेल्फ शिप की बात करते हैं, जब आपके पास ऑर्डर्स आएंगे अमेजोन यूएस से तो आप इजीली इंडिया से शिप करेंगे और जो आपका प्रोडक्ट है वहाँ पे डिलीवर हो जाएगा। तो कोई भी इंपोर्ट ड्यूटी नॉर्मली नहीं लगेगी, क्योंकि यूएस में एक थ्रेशोल्ड होता है एट हंड्रेड डॉलर से नीचे अगर आपके प्रोडक्ट वैल्यू है तो उस केस में आपको जो इंपोर्ट ड्यूटी नहीं वहाँ के बायर्स को नहीं लगती है। बट amazon uk में ऐसा नहीं है, अगर आप वहाँ पर प्रोडक्ट्स भेजते हैं तो वहाँ की लिमिट बहुत ही कम है, पंद्रह या बीस यूरोज पाउंड्स के आसपास है, तो आपके प्रोडक्ट्स नॉर्मली उससे कॉस्टली रहेंगे इंक्लूडिंग शिपिंग। तो उस केस में आपके बायर्स को वहाँ पे इंपोर्ट में वैट देना पड़ेगा, ड्यूटीज़ देनी पड़ेगी। और अगर आप यूरोप की बात करेंगे तो वहाँ पे आई ओ एस एस आ गया है, तो वहाँ पे वन फिफ्टी यूरोज़ का एक थ्रेशोल्ड है, तो आई ओ एस नंबर अमेजोन आपको प्रोवाइड करेगा, वो आपके प्रोडक्ट में आपको डालना पड़ेगा। अमेजोन ऑलरेडी ट्वेंटी परसेंट या ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास जो वैट है वो बायर से चार्ज कर लेगा, एंड then आपको एक्सपोर्ट करते हुए वो डॉक्यूमेंट्स में डालना पड़ेगा वहाँ का आई ओ एस एस नंबर, नहीं तो इंपोर्ट करते वक्त दोबारा से वैट जो है वो डबल चार्ज हो जाएगा। तो ये सारे थोड़े से कॉम्प्लेक्स है और वैट के वजह से ये भी थोड़ा क्रिटिकल हो जाता है। अमेजोन का बायर बोलेगा मैं वैट क्यों दूँ, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें भी आ जाती हैं, तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ता है। बट यूएस में ऐसा ये प्रॉब्लम नहीं आती है। तो यूके में करें तो एफ बी ए प्रेफर करें, वहाँ का वैट वैट ले लें और प्रेफर करें। देखिए ट्रायल के लिए तो आप दोनों में सेल्फ शिप कर सकते हैं, पर एफ बी ए करेंगे तो ही आपको अच्छे ऑर्डर्स आएंगे, इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। और लॉन्ग टर्म कमिटमेंट के साथ जाना है तो एफ बी ए भी आप आराम से करिए, कोई चैलेंज नहीं है। वैट भी ले लीजिए, उसको प्रॉपर फाइलिंग करवाइए। जैसे इंडिया में हम जी एस टी फाइलिंग करते हैं, बिल्कुल वैसे ही आपको यूके का वैट फाइलिंग करना पड़ेगा। आपको वेंडर्स उसके ईजिली अमेजोन के पोर्टल में मिल जाएंगे। तो होप सो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की हैं। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए। और आप शेयर करना चाहें तो उसको शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो और कौन से टॉपिक्स पे आपको वीडियो देखने हैं आप नीचे कमेंट्स में डालिए, तो उन टॉपिक्स पे मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। तो अभी के लिए इतना ही, ओके बाय बाय।